तो दोस्तों आज की इस video में बात करते हैं कुछ networking के बारे में, नेटवर्क के फंडामेंटल, एक बेसिक बेसिक नेटवर्क के बारे में आज बात करेंगे जो कि इनिशियल लेवल के लिए बहुत ही ज़्यादा बेटर होगा। अभी बात करते हैं टाइप्स ऑफ networking. तो wire network and second is wireless network. तो दो तरीके की networking होती है, एक तो वायर्ड एक वायरलेस। एक तो बोलते हो लाइन लगा के आप सिस्टम को ऑपरेट करते हो, दूसरा वाईफाई के थ्रू। तो ये दो प्रकार के नेटवर्क होते हैं। एंड दोस्तों टाइप्स ऑफ नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन, जिसमें वन होता है peer to peer configuration and domain configuration, या जिसको बोलते हो क्लाइंट सर्वर कॉन्फ़िगरेशन। तो ये दो तरीके के नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन होते हैं और इसके बारे में आगे भी जानेंगे थोड़ा सा डिटेल में, थोड़ा कुछ नेक्स्ट वीडियोस में तो डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि चीज़ें जब तक आपको बेसिक क्लियर नहीं होगी, एडवांस क्लियर करने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो जाती है, तो बेसिक चीज़ें ज़रूर क्लियर होनी चाहिए। एंड दोस्तों इंटरनेट हम सभी यूज़ करते हैं, बट कई लोगों को पता नहीं होता है व्हाट इज़ इंटरनेट, इंटरनेट है क्या। तो दोस्तों internet is a network application which provide global communication, यानी कि ये एक नेटवर्क एप्लीकेशन है जो कि ग्लोबल कम्युनिकेशन प्रोवाइड करवाता है। And it's work on T C P I P, एक T C P I P protocol होता है जिस पे ये इंटरनेट वर्क करता है। जो T C P I P की सर्विसेज होती हैं ये उस पर वर्क करता है और ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए अगर आप hardware networking में जा रहे हो कि एक्चुअल में इंटरनेट होता क्या है, क्योंकि वहाँ पे इंटरव्यूअर ने आपको लैपटॉप नहीं पकड़ा देना, उसे थ्योरी चाहिए, प्रैक्टिकल तो बाद में देख ही लेगा। एंड दोस्तों ईमेल, ईमेल क्या होता है? Email is a electronic message which transfer computer to computer and laptop to laptop या फ़ोन टू फ़ोन, यानी कि जितनी भी मेल्स आप सेंड करते हो तो इसको आप बोल सकते हो कि ये इलेक्ट्रॉनिक मैसेज है जो कि कम्युनिकेशन के लिए यूज़ करते हैं। और ईमेल के पार्ट क्या-क्या होते हैं, एक तो टू होता है, एक सीसी होता है, एक बी सी सी होता है। टू में आपको पता है जिसको सेंड करना है, सीसी में आप कह सकते हो कि कार्बन कॉपी होता है जो कि आ, दूसरे को भी मेल पहुंचे, एक तरीके से बोल सकते हो कार्बन कॉपी। और एक बी सी सी होता है जो कि ब्लाइंड कार्बन कॉपी, जो कि सिर्फ जिससे मेल जाएगा उसे ही पता चलेगा, और भी जितने बाकी लोग मेल में होंगे उनको पता नहीं चलेगा कि ब्लाइंड में भी कोई है या बी सी सी में भी किसी को रखा गया है। तो बच्चा दोस्तों ये कुछ बेसिक फंडामेंटल था जो कि आपको क्लियर होने चाहिए कहीं भी interview देने से पहले। और नेक्स्ट video में बात करेंगे थोड़ा ओ एस आई मॉडल के बारे में, ओपन सिस्टम इंटर कम्युनिकेशन जो सेवन लेयर्स होती हैं तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और थोड़ा सा बेसिक से लेके चलते हैं ताकि आने वाले दिनों में आप इतने बन जाओ अच्छे कि interview एक बार में क्रैक हो जाए। तो बने रहिए और जुड़े रहिए मेरे साथ। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो video के नीचे रेड कलर का बटन दे रहा होगा, वहाँ पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लो और उसके बाद बेल आइकन को भी हिट कर लो, क्योंकि मैं इस पर सारी चीज़ें बताता हूँ, जॉब कैसे मिलेगी, करना क्या है और चीज़ें कैसे हैंडल करनी है, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे डिस्कस होती हैं।
तो बस यार दोस्तों आज की video में इतना ही। वीडियो वीडियो को लाइक और शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मेरा नाम शुभम, मैं मिलता हूँ अपने नेक्स्ट video में। Till then have a great moment and don't forget to like share and subscribe. Thank you so much for coming here. जय हिंद, जय भारत एंड बी सेफ।